Hello friends, welcome back to YouTube channel stock market class के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत और वेलकम है। तो आज के दिन हम बात करेंगे टाटा स्टील लिमिटेड के बारे में। आप कह सकते हैं टाटा स्टील जिसका एनएससी का शॉर्ट कोड है, तो इस स्टॉक के बारे में आज इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। इसकी share price analysis, news update, एक निगरानी से चार्ट पैटर्न सभी के बारे में। तो ओवरऑल वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो इंटरेस्टिंग रहने वाला है, तो वीडियो जरूर तक देखिए। बात करूं टाटा स्टील और साथ ही इसके कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक मार्केट बेसिक के बारे में बात करेंगे। बात करें Tata steel limited share price आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर सामने देखने को मिल रही होगी और अगर इसकी फाइनेंशियल्स अपडेट देखा जाए तो यहाँ पर फाइनेंशियल्स अपडेट के अंदर बात करी जाए तो इंडिया की मल्टीनेशनल स्टील मेकिंग कंपनी है जो based in Jamshedpur Jharkhand, headquarter in Mumbai Maharashtra. बात करेंगे टाटा ग्रुप का एक पार्ट है सीईओ डी टी वी नरेंद्रन जो 2017 में 31 अक्टूबर को हुए थे। पॉइंट बात करो, फाइंड हुई थी 1907 के अंदर जमशेदपुर में 25 अगस्त को, एक बहुत बड़ी बात है। पुरानी कंपनी है, हेडक्वार्टर मुंबई में, नंबर ऑफ एम बहत्तर हज़ार सत्तर पाँच हज़ार के बीच में ऑर्गेनाइज सर इंजेक्शन या पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन टाटा ग्रुप है। बात करेंगे इसकी जो क्वार्टर रिजल्ट से उसके अंदर अब की बार जून क्वार्टर में बहुत कम रिजल्ट देखने को मिला। मार्च 22 का बढ़िया था, दिसंबर का 21 का बढ़िया था और सितंबर 21 का बढ़िया था। इस बार थोड़ा सा कम देखने को मिला, लेकिन अगर फंडामेंटल देखी जाए कंपनी की तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। बाकी कंपनियों के हिसाब से चेक वाटर रिजर्व थोड़ा सा कम देखने को मिला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं कुछ आपको स्टॉक मार्केट के रिलेटेड बताऊंगा कि स्टॉक मार्केट रिलेटेड अगर आप पहले इन्वेस्ट है तो आपको क्या करना चाहिए, कैसे आपके पोर्टफोलियो एडवांटेज में रहती है, क्या बिगनर स्टेप्स रहने वाले और जो मेरी फेवरेट कंपनीज है अलग अलग सेक्टर की उन सभी के ऊपर भी बात करते हैं। तो पहले अगर मैं बात कर लो, अगर आपको स्टॉक मार्केट के अंदर आना है तो आपको पहले डीमेट अकाउंट पे ट्रेनिंग अकाउंट और वो भी ऑनलाइन ब्रोकर के साथ खुलवाना पड़ेगा आपको, और वो भी आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होगा और बात कर ली जाएगी। क्या एक एडवांटेज स्टेप्स जो ले सकते हैं हम जिससे आपकी जो स्टॉक है उसमें कम से कम लॉस हो, तो एक राइट इन्वेस्टमेंट आपको बाय करना चाहिए और इंडिविजुअल स्टॉक की जगह ज़्यादातर स्टॉक्स पे जा सकते हैं और अपनी जो पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड करना चाहिए। आपको एक अलग अलग कैटेगरी के स्टॉक लेना चाहिए, आपको प्रिपेयर होना चाहिए, आपके पास लॉस हो सकता है ये होने वाले टाइम में, और आपको लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो ज़्यादातर स्टॉक करनी चाहिए, शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग को अवॉइड करना चाहिए। अब बात करूंगा मेरी कुछ फेवरेट सेक्टर की कंपनी, उनके बारे में भी अगर हम ओवरऑल देख ले तो बात कर लीजिए। मेरे ओवरऑल सेक्टर की कंपनी जैसे मैं फाइनेंस सेक्टर में बजाज फाइनेंस सर्विस लिमिटेड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं। आईटी सेक्टर से बात करूं तो कोफ्रिज और इन्फोसिस लिमिटेड को देता हूं और फूड सर्विस या एफएमजी सर्विस से मैं जो ब्लैंड फूड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं। लॉन्ग टर्म सेक्टर के हिसाब से तो ये कुछ मेरी एडवांटेज थी, स्टॉक मार्केट की टिप्स थी या कुछ भी मान सकते हैं। बाकी अगर आप सभी जानते हैं इन्वेस्टमेंट चार टाइप की होती है, शीर्ष प्रॉपर्टी, कैश फिक्स इंटरेस्ट और बाकी इन्वेस्टमेंट, जिससे मैंने आपको सक्सेसफुली बता चुका हूं। ये मेरी कोई सक्सेस टिप्स हैं जिन्होंने मैंने भी उनको फॉलो करके एक अच्छा खासा बिजनेस से अब इंटरमीडिएट तक जा सकता हूं। तो वीडियो में यहां तक की रखता हूं और आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकॉन दबा।